Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास के थ्रू मैं एक सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ SSC CHSL एग्जाम के लिए, जिसके जिसके टीयर वन के एग्जाम मार्च में होंगे। और ये सीरीज़ सीजीएल के लिए भी हाईली इंपॉर्टेंट रहेगी। इसमें मैं मॉक टेस्ट भी करवाऊंगा आपको और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी करवाऊंगा। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बताइए कि कितने क्वेश्चन मैं एक मॉक में करवाऊँ, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन करवाऊँ, फिफ्टीन करवाऊँ या टेन करवाऊँ, ताकि आपको बोरिंग नहीं लगे और अच्छे तरीके से आप सीजीएल की और CHSL की तैयारी आप कर सकें। तो इस वीडियो क्लास में मैंने CHSL 2017 के कुछ क्वेश्चंस लिए हैं और ये पेपर हुआ था दस एक दो हज़ार सत्रह को, ठीक है। तो इसका ये फर्स्ट पार्ट है और इसका नेक्स्ट पार्ट मैं आगे आपको सॉल्व करा दूंगा। प्लीज़ इस पूरे वीडियो क्लास को आप एंड तक देखिए। देखिए ये क्वेश्चंस हैं, ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए थे 2017 में और 2019 में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको भी मैं जल्दी ही सॉल्व करवाऊंगा आपको। Select the word with the correct spelling. अब देखिए काफ़ी कठिन कठिन इसमें स्पेलिंग दी है, लेकिन इसमें देखिए साइकिक की स्पेलिंग हम सभी को पता है कि इसमें सी एच आई सी होता है, साइकिक, जैसे हम साइको बोलते हैं, ठीक है। थैचर, थैचर क्या होता है, जो जैसे छत जो होती है गाँव में उसको हम थैचर बोलते हैं। तो T H A T C H E R जो छत डालने वाला होता है उसको हम थैचर बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें आएगा आपका सी, यानी ये स्पेलिंग गलत है आपकी, और इसमें देखिए T H A T C H E R आएगा, ठीक है, यहाँ पर टी आएगा इसमें। और इसमें स्क्वीजर मतलब जूस जूस निकालने वाला जो डिवाइस होता है, तो इसमें यहाँ पर डबल ई आएगा, ठीक है। और लेसुइंग, ठीक है, लेसुइंग एक एनिमल को पकड़ने के जो मेथड होता है, रस्सी से एनिमल को पकड़ते हैं, फेंक की रस्सी को, उसको बोलते हैं लेसुइंग। तो ये लेसुइंग की स्पेलिंग देखिए काफ़ी टफ ये वर्ड है, तो इसमें यदि आप एलिमिनेट करें तो ये तीनों वर्ड्स गलत हैं और आपका आंसर होगा इसमें फर्स्ट, यहाँ पर ये आपका सही आंसर है। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी टफ क्वेश्चंस पूछे गए हैं 2017 में। अब देखिए ये फिलर का एक क्वेश्चन है, rational thinkers are intellectually than those who accept faith without questioning the age old practices. देखिए इसका मतलब क्या है, इस सेंटेंस का मतलब है कि रैशनल थिंकर जो होते हैं, जो लॉजिकली सोचते हैं सारी चीज़ों को, वो इंटेलेक्चुअली कैसे होते हैं। देखिए इंटेलेक्चुअली क्या है, एडवर्ब है, तो यहां पर हम क्या लगाएंगे, एडजेक्टिव लगाएंगे। अब इसमें देखिए सुपीरियर के बाद हम टू लगाते हैं, लेकिन यहां पर तो then लगा हुआ है। अब रैशनल जो थिंकर होते हैं वो कल्चर्ड नहीं हो सकते, कल्चर्ड एक अलग चीज होती है, ठीक है। कल्चर जैसे अलग अलग स्टेट्स का अलग अलग कल्चर होता है, तो वो तो स्टेट से रिलेटेड होगा, ठीक है। मॉडर्न हम नहीं बोल सकते, रैशनल थिंकर मॉडर्न नहीं होते। रैशनल थिंकर तो कोई भी हो सकता है, जो मॉडर्न नहीं है वो भी रैशनल थिंकर हो सकता है, ठीक है। तो रैशनल थिंकर का मतलब है जो लॉजिकली सोचता है, ठीक है, तो rational thinkers are intellectually sophisticated हम लगा सकते हैं। सोफिस्टिकेटेड का मतलब है जो इंटेलेक्चुअली सुपीरियर है, लेकिन सुपीरियर हम नहीं लगा सकते क्योंकि वहां पर टू नहीं लगा हुआ है, इसलिए सोफिस्टिकेटेड वर्ड यहां पर आपका सही आंसर होगा। तो ये CHSL के रियल क्वेश्चंस हैं, आप देख सकते हैं यहां पर। Select the synonym of ancient. देखिए आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन का पैटर्न होगा, यानी क्वेश्चन को पूछने का जो तरीका होगा वो इसी तरीके से होगा, ऐसे ही क्वेश्चन को पूछा जाएगा। एंशिएंट का सिनोनिम क्या है? ठीक है, देखिए एंशिएंट का मतलब होता है पुराना। अब देखिए एंशिएंट के लिए इसमें ओल्ड वर्ड नहीं दिया है, इसमें नया वर्ड दिया है और इसका आर्केइक इसमें वर्ड दिया है। आर्केइक का मतलब है बहुत ज़्यादा पुराना या प्राचीन, ठीक है, जो अब फैशन में नहीं है। तो आर्केइक एंशिएंट का इसमें सिनोनिम होगा और मॉडर्न इसका एंटोनिम होगा, लेकिन सिनोनिम यहां पर पूछा गया है तो आर्केइक इसमें इसका सही आंसर होगा। टॉपिकल, कोई भी टॉपिकल हम एक ऐसे सब्जेक्ट को बोलेंगे जिसका करंट में रिलीवेंस है, ठीक है, जैसे जैसे आप बोल सकते हैं कि जैसे अभी कश्मीर में धारा 370 लगाई गई थी, या कोई भी करंट इशू जो है उससे रिलेटेड कोई भी टॉपिक है तो उसको हम टॉपिकल बोल सकते हैं। एक्सटेंट का मतलब प्रेजेंट होता है, जो एग्जिस्टिंग है, ठीक है, और यहां पर यदि आप ई लगा देंगे तो एक्सटेंट बन जाएगा, जो जिसको हम बोलते हैं रेंज या सीमा। और फैड का मतलब होता है क्रेज, किसी भी चीज का इंथुजियाज्म। तो आर्केइक इसका सही आंसर होगा एंशिएंट का, ठीक है, एंशिएंट का ये आपका यहां पर सही आंसर होगा। Select the synonym of ancient. अब देखिए यहां पर ये एंटोनिम पूछा जा रहा है, तो वर्ड आप देख सकते हैं कि काफी स्टैंडर्ड वर्ड है और ऐसे सिंपल वर्ड नहीं है, और CHSL exam के ये क्वेश्चंस हैं। एनालॉग का मतलब क्या होता है? एनालॉग का मतलब होता है जैसे एनालॉजी होती है, एनालॉजी एक्चुअली सिमिलरिटी होती है किसी किसी भी दो या दो से अधिक चीजों में, तो एनालॉग सिमिलरिटी को ही इंडिकेट करता है, तो डिफरेंस इसका एंटोनिम हो जाएगा। क्योंकि यहां पर एंटोनिम पूछा जा रहा है तो डिफरेंस इसको हम बोल सकते हैं। कॉग्नेट का मतलब भी सिमिलर होता है, कॉग्नेट ये भी एक अच्छा वर्ड है, कॉग्नेट, ठीक है। अब देखिए यहां पर ये एक इडियम पूछा गया है, a hot potato. Hot potato का मतलब क्या है? हॉट पोटैटो का मतलब कोई भी ऐसा टॉपिक, कोई भी ऐसा सब्जेक्ट, कोई भी ऐसा इशू जिसको जिसको डील करना बड़ा मुश्किल है, ठीक है। तो इसमें से सही आंसर आपका क्या होगा? देखिए कंट्रोवर्शियल होता है, a controversial situation which is awkward to deal with. कोई भी कंट्रोवर्शियल सिचुएशन, जैसे देश में से इस समय बहुत काफ़ी सारी कंट्रोवर्शियल सिचुएशंस हैं, तो उनको ही हम हॉट पोटैटो बोलते हैं। तो थर्ड इसमें आपका सही आंसर होगा हॉट पोटैटो, ठीक है।
अब देखिए, एक ये एरर का क्वेश्चन है और एरर के क्वेश्चन भी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड होते हैं। The shifting task is almost done, the shifting task is almost done, ये यहाँ तक सही है। Only the furnitures have to be delivered. अब देखिए इसमें इस क्वेश्चन को कैसे आप सही करेंगे। फर्नीचर में हम एस नहीं लगाते हैं। फर्नीचर का यदि आपको प्लूरल बनाना है तो इसमें आप बोल सकते हैं पीस ऑफ फर्नीचर या पीसेस ऑफ फर्नीचर। चूँकि यहाँ पर हैव लगा हुआ है तो इसलिए यहाँ पर आप बोलेंगे पीसेस ऑफ फर्नीचर। ठीक है, पीस ऑफ फर्नीचर मतलब एक सिंगुलर हुआ, पीसेस ऑफ फर्नीचर प्लूरल हुआ। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर चेंज करने की जरूरत है, यहाँ पर नहीं। हेल्पिंग वर्ब को चेंज आप नहीं करेंगे। इसमें ऐसा नहीं होगा कि, आ, कि यहाँ पर आप हैज लगा दें, तो हैज से नहीं बनेगा ये। फर्नीचर्स के स्थान पर आप पीसेस ऑफ फर्नीचर बोल सकते हैं, तो उससे ये प्लूरल बन जाएगा और प्लूरल के साथ ये हैव मैच कर जाएगा। तो यहाँ पर इसमें गलती है, बी पार्ट में इसमें, इसमें आपकी गलती है। अब ये देखिए, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। इसमें आपको आ, फ्रेज का मतलब बताना है। अ स्पॉट और stain caused by a discolouring substance. मतलब जैसे, जैसे आपने किसी कपड़े पर एक, एक दाग लगाया या उसको फिर उसके बाद उसने उसको आपने धो दिया, तो वो डिसकलर्ड सा जो सब्सटेंस होता है, जो स्पॉट होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? देखिए, ह्यू का मतलब कलर होता है, टिंट का मतलब भी कलर होता है, ठीक है। डाई का मतलब एक, एक सांचा होता है जिसमें हम कोई भी चीज बनाते हैं। तो ब्लॉट इसका सही आंसर यहां पर आपका होगा, ठीक है। ये देखिए, ये एक नरेशन का क्वेश्चन पूछा गया है जिसमें इसका आंसर आपको बताना है। He said I bought an iPhone 6 yesterday. देखिए, बॉट से हमें क्या पता पड़ रहा है कि ये पास्ट सिंपल टेंस है। यस्टरडे से भी हमें पता पड़ रहा है ये पास्ट सिंपल टेंस है। पास्ट सिंपल टेंस को हम पास्ट परफेक्ट टेंस में चेंज कर देते हैं, ठीक है। He said का सेड ही रहेगा, टोल्ड नहीं होगा। टोल्ड तब होता है जब यहां पर एक ऑब्जेक्ट होता है, जैसे ही सेड टू मी, तो टोल्ड इसमें नहीं होगा, ठीक है। He said that he bought, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। इसका आंसर होगा आपका first, he said that he had, ठीक है, ये इसका सही आंसर आपका होगा। अब देखिए यहां पर एक एंटोनिम पूछा गया है, select the antonym of amusement. Amusement का मतलब होता है मनोरंजन करना, ठीक है, मनोरंजन। अब मनोरंजन का उल्टा क्या होगा? मिसचीफ का मतलब होता है शरारत, नॉटी का मतलब भी शरारत, ठीक है। हिलेरिटी का मतलब होता है बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा खुश होना। मेलनकली का मतलब होता है उदासी। तो मेलनकली अम्यूजमेंट का जस्ट अपोजिट है, क्योंकि अम्यूजमेंट खुशी और एंटरटेनमेंट से संबंधित है, जबकि मेलनकली दुख से संबंधित है, ठीक है। तो मेलनकली यहां पर इसका सही आंसर होगा। इसकी स्पेलिंग भी पूछी जा सकती है, इसकी स्पेलिंग भी काफी इंपॉर्टेंट है।
अब देखिए, एक ये पी क्यू आर एस का क्वेश्चन है और इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। This alone, this alone, this alone मतलब ये एक सब्जेक्ट है पूरा, ठीक है। इसका मतलब ये है कि इसके बाद यहाँ पर हम वर्ब का प्रयोग करेंगे, इसके बाद यहाँ पर वर्ब आएगी, ठीक है। तो this alone should alert us to, ये हम पहले लगा देंगे, this alone should alert us to what. अब देखिए व्हाट के बाद सब्जेक्ट आएगा और सब्जेक्ट इसमें यहां पर नहीं है, यहां पर है। What the demand for a uniform civil code is all about, ये इसका सही सीक्वेंस बनेगा। पी आर क्यू, यानी फर्स्ट इसमें आपका आंसर होगा, ठीक है। तो ये CHSL के रियल क्वेश्चंस हैं। इस वीडियो क्लास में मैंने केवल 10 ही क्वेश्चन लिए हैं। आप लोग कमेंट करके बताइए कि कितने क्वेश्चंस आपको मैं करवाऊं, क्योंकि 25 क्वेश्चंस को टाइप करने में भी काफ़ी टाइम लगता है। तो मैं इसको पार्ट्स में, मैं सोच रहा हूं कि पार्ट्स में आपको कराऊं, एक पार्ट में 10 क्वेश्चन, फिर नेक्स्ट पार्ट में 10 क्वेश्चन, तो इस तरीके से आपको अच्छे तरीके से समझ में भी आएगा और अच्छे तरीके से आप अपनी तैयारी भी कर पाएंगे। तो ये CHSL के रियल क्वेश्चन है, प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि, अ, कैसा लगा ये एक्सप्लेनेशन। और ये सारे वीडियो क्लासेस मैं इंग्लिश में भी अपलोड करूंगा, हिंदी और, और इंग्लिश दोनों में ही अपलोड करूंगा। और, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएंगी, तो उन प्लेलिस्ट को आप ज़रूर देखें और इस, अ, इस वीडियो क्लास को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें, ठीक है। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.